हे गाइज नमस्कार, और आप लोगों का Top Ten Classes में हार्दिक स्वागत है। और गाइज आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते होंगे कि आप अच्छे होंगे। और आज की लेक्चर में हम लोग जो है कक्षा ग्यारह की फिजिक्स की स्टार्ट करने वाले हैं। आज हम लोग चैप्टर एक को एक के बारे में जानेंगे, आपका चैप्टर एक क्या है। तो अध्याय एक स्टार्ट करने से पहले जो है गाइज आप लोग जो है इस क्लास के सेशन को ज़बरदस्त शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ, क्योंकि जो ग्यारह की भौतिकी होती है वो वो जो बच्चे होते हैं, वो जो गाइज होते हैं, जो स्टूडेंट होते हैं, उनको जो है डीपली ना लेकर जो है एक लाइटली ले लेते हैं, उसको हल्के में जो है छोड़ देते हैं। तो ग्यारह की फिजिक्स जितनी डीपली से आप अध्ययन करोगे, आगे की कंपटीशन एग्जाम जो है आपके लिए सरल हो जाएंगे। तो आइए क्लास के सेशन को स्टार्ट करते हैं। आज के सेशन में हम लोग क्या जानने वाले हैं, पूरे चैप्टर एक का जो ये सब पाठ्यक्रम में लिखा गया है कि भौतिकी क्या होती है, केवल आज के लेक्चर में भौतिकी जानेंगे, भौतिकी क्या होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले भौतिकी न जानते हुए सबसे पहली हेडिंग हम लोग हमने लिख के रखा है कि विज्ञान क्या होता है, what is science क्या होती है, साइंस क्या होता है, विज्ञान क्या होता है। तो गाइज आप लोग छः से लेके सात आठ नौ दस ग्यारह हर एक क्लास में पढ़ते आए होंगे, कक्षा दस तक पढ़ के आए, तो हर एक क्लास में आपको साइंस का सब्जेक्ट लिया गया, आपको हर एक क्लास में साइंस साइंस से परिभाषित कराई गई, आपको एक ही डिफिनीशन रटाया गया होगा कि किसी वस्तु को सुव्यवस्थित सुसंगठित क्रमबद्ध ज्ञान को क्या कहते हैं, विज्ञान कहते हैं। तो गाइज ये डिफिनीशन वो तब के लिए थी, अब आप लोग दस पास करके ग्यारह की क्लास में प्रवेश कर गए हो, तो यहाँ हम लोग जानेंगे विज्ञान को दूसरे लैंग्वेज में, दूसरी भाषाओं में कि आखिर विज्ञान क्या होता है। तो गाइज हम लोग स्टार्ट करते हैं एक कहानी के माध्यम से, आपको विज्ञान को जरूर परिभाषित करेंगे कि विज्ञान क्या होता है। ध्यान से समझिएगा कि जैसे गाइज कोई जो है एक मान लेते हैं कि कोई एक लड़की होती है या कोई एक लड़का होता है, जब वो अपने घर पर छोटा सा रहता है, छोटा सा रहता है तो क्या करता है वो जो है, मान लीजिए इमेजिन करते हैं कि एक लड़की थी जिसका नाम सीमा था, एक लड़की थी जिसका नाम सीमा था, और वो अपने माँ से पूछती है, माँ कुकर में जो भोजन होता है इतने जल्दी क्यों पक जाता है, कुकर में जो भोजन होता है वो इतनी जल्दी क्यों पक जाता है। सोचिए उस छोटी सी बच्ची की जानने की इच्छा हो रही है कि कुकर में भोजन क्यों जल्दी पक जाता है, कुकर सीटी क्यों मारता है। तो ऐसे तमाम प्रकार के जो है सीमा के अंदर जो मन उठ, सीमा के मन में जो क्वेश्चन पूछ उठ रहा है, उस उस प्रश्नों का जवाब जानने की इच्छा ही क्या कहलाती है, विज्ञान कहलाती है। तो गाइज ध्यान से समझिएगा, आपके चारों तरफ आपके चारों तरफ घट घटित होने वाली घटनाओं का, आपके चारों तरफ, जैसे मैं हमने कहा कि सड़क पर दुर्घटना घटित हुआ है तो आप जरूर जाके वहां देखेंगे, जरूर पूछेंगे कि भाई कैसे हुआ, कौन मारा, कौन ठेला, कौन धक्का दिया, कैसे हुआ, अरे कहाँ के हैं, ये सब जानने की जो इच्छाएं आपके मन में उठ रही हैं वो क्या कहलाता, वो विज्ञान कहलाता। जैसे मैंने कहा कि आपके पीछे कुछ है तो आप तुरंत सोचोगे कि यार क्या हो सकता है पीछे। मैंने कहा आपके कपड़े में कुछ लगा हुआ है पीछे, तो जरूर सोचोगे कि क्या लगा हो सकता है, क्या लगा हो सकता है, क्या लग सकता है, जरूर देखने की, जानने की इच्छा हुई। तो यार जानने की इच्छा ही विज्ञान कहलाती है। साफ शब्दों में क्यों नहीं जान रहे हो कि किसी वस्तु के बारे में जानने की इच्छा, जानने की इच्छा रखना ही क्या कहलाता है, विज्ञान कहलाता है। तो बातें क्लियर हुई भाई। साइंस का मतलब जानना किसी के बारे में। अब आपके ब्रह्मांड में घटित होने वाली घटनाओं के बारे में जानने की इच्छा रखना ही विज्ञान कहलाता है। तो गाइज उम्मीद करते होंगे कि आप विज्ञान का मतलब जरूर समझ गए होंगे। आइए हमने क्या लिखा है, हमने लिखा है मानव द्वारा प्रेक्षण, प्रेक्षणों तथा प्रयोगों द्वारा। जो मानव होते हैं वो प्रेक्षण, प्रेक्षण मतलब यंत्र, औजार, ये सब जो होते हैं। तो मानव के लिए जो प्रेक्ष, मानव के लिए जो प्रेक्षण होते हैं, जो उपयोगी औजार होते हैं, जो उपयोगी यंत्र होते हैं, उनके तथा प्रयोगों द्वारा, जैसे कुछ प्रयोग करते हैं, कुछ प्रयोग किए, प्रयोग में क्या हो सकता है, जैसे उन्होंने क्या कहा कि जैसे किसी का प्रयोग किया, लैब, लैब में जाकर, प्रयोगशाला में जाकर प्रयोग किया, तो भाई प्रेक्षणों और प्रयोगों द्वारा प्राप्त ज्ञान को, प्राप्त ज्ञान को सुव्यवस्थित संगठन, संगठन का मतलब अध्ययन, अध्ययन करना ही क्या कहलाता है, विज्ञान कहलाता है। तो भाई इसमें क्या लिखा गया है, इसमें लिखा गया है प्रयोगों तथा प्रयोगों तथा प्रेक्षणों द्वारा प्राप्त ज्ञान। भाई जो प्रयोग द्वारा ज्ञान प्राप्त हुआ, जैसे उन्होंने क्या देखा कि जब कोई प्रकाश किरण जैसे दर्पण पे गिराई गई तो दर्पण पे गिराई गई पुनः उसी माध्यम में वापस लौट गई, तो ये प्रयोग किया गया ना, ये प्रयोग किया गया, तो प्रयोगों द्वारा जो आपको ज्ञान प्राप्त हुआ उस ज्ञान को हम लोग सुव्यवस्थित अध्ययन किए कक्षा दस में, तो भाई ये क्या कहलाती है, विज्ञान कहलाती है। तो विज्ञान की एक परिभाषा यहां और हो जाती है, क्या हो जाती है, प्रेक्षणों तथा प्रयोगों द्वारा ज्ञान को सुव्यवस्थित अध्ययन करना ही विज्ञान कहलाता है। ये गाइज इतनी बातें क्लियर हुई। अगर क्लियर हुई होगी तो हम लोग एक, एक दो पॉइंट कुछ और जानते हैं क्या होता है। गाइज ये जो साइंस होता है, ये साइंस शब्द की उत्पत्ति सिंटिया नामक शब्द से हुई है। किससे हुई है? सिंटिया नामक शब्द से हुई है। किससे हुई है भाई? सिंटिया नामक शब्द से हुई है। ये बात ध्यान दीजिएगा। और जिसका अर्थ होता है, जिसका अर्थ होता है जानना, जिसका अर्थ है जानना। क्या होता है? जानना। ध्यान से समझिएगा कि जिसका अर्थ क्या है? जानना। हमने क्या बताया? साइंस शब्द की उत्पत्ति सिंटिया नामक शब्द से हुई है और जिसका अर्थ क्या होता है? जानना होता है। तो किसी वस्तु के बारे में जानने की इच्छा रखना ही विज्ञान कहलाता है, या प्रयोगों और प्रेक्षणों द्वारा प्राप्त ज्ञान को सुव्यवस्थित अध्ययन करना ही विज्ञान कहलाता है। तो गाइस विज्ञान को हम लोगों ने जान लिया। विज्ञान की ही एक शाखा होती है भौतिक विज्ञान। अब जानेंगे भौतिकी क्या होती है। तो हमारी दूसरी टॉपिक होने वाली है भौतिकी क्या है, व्हाट इज फिजिक्स, भौतिकी क्या है वो जानते हैं। तो भाई इसमें लिखा गया है भौतिकी यानी फिजिक्स, भौतिकी की इंग्लिश फिजिक्स होती है। इस शब्द की उत्पत्ति, इस शब्द की उत्पत्ति, इस फिजिक्स शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा, ग्रीक भाषा फ्यूसियस से हुई है, फ्यूसिस से हुआ है। किससे हुआ है? फ्यूसिस से हुई है या फ्यूसिस शब्द से लिया गया है। हमने क्या बताया गाइस, ये नोट करने वाली बात है कि जो ये फिजिक्स शब्द की उत्पत्ति हुई है, ये फिजिक्स शब्द की उत्पत्ति किससे हुई है भाई? ग्रीक भाषा से हुई। किससे हुई है? मैंने किससे बोला भाई? फिजिक्स शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा से हुई है और ग्रीक भाषा कौन सा है? फ्यूसियस। क्या है? फ्यूसिस। क्या है? फ्यूसियस है। और इस फ्यूसियस का मतलब होता है भाई नेचर। क्या होता है? नेचर। क्या होता है? नेचर। और नेचर का मतलब होता है प्रकृति। गाइज फिर से ध्यान से समझिएगा, हमने क्या कहा? फिजिक्स जो शब्द है वो फिजिक्स शब्द की उत्पत्ति किस देश से हुई है? ग्रीक भाषा से हुई। किससे हुई है गाइज? ग्रीक भाषा से हुई है। और भाई इस वो ग्रीक भाषा कौन सा है? फ्यूसियस शब्द है। तो ग्रीक भाषा फ्यूसियस शब्द से ली गई है, जिसका अर्थ क्या होता है? नेचर यानी प्रकृति। इतनी बातें क्लियर हुई। अब हम लोग जानते हैं कि यानी हम कह सकते हैं भौतिक विज्ञान को प्राकृतिक विज्ञान भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इस शब्द की उत्पत्ति इस नेचर से हुई है और इस नेचर का मतलब क्या होता है? प्रकृति। यानी भौतिक विज्ञान को, भौतिकी को हम लोग प्राकृतिक विज्ञान भी कह सकते हैं। ये बातें क्लियर हुई। आइए आगे हम लोग ध्यान से समझते हैं क्या लिखा गया है। भौतिक विज्ञान, भौतिक विज्ञान वह शाखा है, भौतिक विज्ञान क्या है? वह शाखा है जिसके अंतर्गत, जिसके अंतर्गत प्राकृतिक और प्राकृतिक घटनाओं का अध्ययन किया जाता है और वैज्ञानिक अध्ययन, वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है, वो आपका क्या कहलाता है? भौतिक कहलाता है। तो गाइस ध्यान से समझिएगा कि फिजिक्स क्या होती है, भौतिकी क्या होती है। भौतिकी जो है विज्ञान की शाखा है, भौतिकी विज्ञान की ब्रांच है, भौतिकी विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत हम लोग प्राकृत क्या है, प्रकृति, प्रकृति यानी नेचर जो आपके चारों तरफ फैला हुआ है। तो गाइज नेचर और प्रकृति घटनाओं यानी प्रकृति में होने वाली घटनाओं का अध्ययन करते हैं, वो क्या कहलाता है? वो क्या कहलाता है? भौतिकी कहलाता है। यानी अगर हम लोग दूसरे शब्दों में इसको बताएं, अब सबसे पहले प्रकृति और प्रकृति में घटना क्या हो रही है। जैसे आप लोग क्या कहते हो, सूर्य का उदय होना, सूर्य का अस्त होना, बरसात होना, मौसम का बदलना, गर्मी से ठंडी, ठंडी से गर्मी, गर्मी से बरसात, ऐसे तो मौसम का बदलना, सूर्य का ग्रहण, सूर्य ग्रहण लगना, चंद्र ग्रहण लगना, दिन होना, रात होना, ये सब क्या है? ये सब प्रकृति की घटनाएं हैं भाई साहब। और इन सब का अध्ययन कौन कराता है? अरे प्यारा सा सब्जेक्ट फिजिक्स कराती है, भौतिकी कराती है। तो यहाँ हम गाइज ये नोट करके आएंगे कि भौतिक विज्ञान विज्ञान की वह शाखा है, भौतिकी विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत प्रकृति और प्रकृति घटनाओं का अध्ययन किया जाता है। अब भाई वैज्ञानिक अध्ययन क्या होता है? तो भाई उस विज्ञान के रूप से, विज्ञान के रूप से हम लोग अध्ययन करते हैं। क्या हम लोगों को कोई बताता है कि सूर्य ग्रहण कैसे लगता है? भाई वो सूर्य ग्रहण कौन बताया? वैज्ञानिक ने सर्च किया, वैज्ञानिक के द्वारा पता चला, तो हम लोग बुक के माध्यम से उसे पढ़े तो हम लोग जान गए कि सूर्य ग्रहण कैसे लगता है। तो गाइज मैंने क्या बताया, भौतिक विज्ञान विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत प्रकृति और प्रकृति घटनाओं का अध्ययन किया जाता है, वो आपकी भौतिकी कहलाती है। आइए हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे पढ़ते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमने क्या लिखा है भाई, ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। ये देखिए क्या लिखा गया है, वो ये देखिए हमने इसको भाई हाईलाइटेड कर दिए कि ये जो प्रकृति होती है वो द्रव्य और ऊर्जा मिलकर बनती है। बात आई यहाँ प्रकृति की चर्चा हुई थी, आखिर प्रकृति किससे मिलकर बनता है? प्रकृति द्रव्य और ऊर्जा का योग के बराबर होता है, यानी एक तरफ द्रव्य लीजिए और एक तरफ ऊर्जा लीजिए और दोनों को मिला दीजिए तो किसका निर्माण कर देंगे? प्रकृति का निर्माण कर देंगे। तो भाई द्रव्य और एनर्जी, अरे मैटर और एनर्जी मिलकर नेचर को निर्माण करते हैं। भाई इसकी इंग्लिश लिखना हुआ तो क्या लिखेंगे? N A T U R E, nature equal to क्या हो जाएगा? M A double T E R plus E N E E N E R G Y. तो भाई यहाँ क्या हो गया, जो नेचर होता है वो किसके इक्वल होता है? मैटर प्लस एनर्जी के इक्वल होता है। गाइस ध्यान से समझिएगा, मैंने क्या बताया, प्रकृति जो होती है द्रव्य और ऊर्जा मिलकर बना होता है, यानी जो द्रव्य होता है और जो ऊर्जा होता है उनके योग को मिलाकर प्रकृति का निर्माण होता है। प्रकृति दो चीजों से मिलकर बनी होती है, द्रव्य और ऊर्जा। तो क्वेश्चन उठा कि आखिर द्रव्य क्या होती है और ऊर्जा क्या होती है। तो गाइस द्रव्य क्या होता है, मैंने बताया कि द्रव्य वे सभी पदार्थ होते हैं या वे सभी पदार्थ जिनमें द्रव्यमान होता है, जिनमें कुछ अपना वजन होता है, जो स्थान घेरते हैं वो क्या कहलाते हैं? द्रव्य कहलाते हैं। तो द्रव्य क्या लिखा गया, प्रत्येक वह वस्तु, प्रत्येक वह वस्तु जिसमें द्रव्यमान होता है, ये दो चीजें भाई, जिसमें द्रव्यमान होता है और जो स्थान घेरती है उसे क्या कहते हैं? द्रव्य कहते हैं। जैसे लोहा, सोना, वायु, इलेक्ट्रॉन, परमाणु, अणु, जो भी दुनिया का कोई फल, आ, कोई भी वस्तु लाइए, अगर उसमें द्रव्यमान है और वो स्थान घेरती है। अब कहोगे सर स्थान कैसे घेरना होता है? यार देखो गाइस मैंने क्या कहा, ये देखो मान लेते हैं ये हाथ पे इतना खाली सा जगह था, इसको मारकर इस पे रख दिए, मारकर इस जगह को घेर लिया कि नहीं घेरा, तो भाई स्थान घेरा तो ये क्या कहलाएगा? द्रव्य कहलाएगा। क्या कहलाएगा? द्रव्य। अब इसमें कुछ तो द्रव्यमान होगा भाई, एक ग्राम, दो ग्राम, तीन ग्राम, कुछ तो इसका वजन है। तो यार जिसमें द्रव्यमान हुआ, जो स्थान घेरा, वो द्रव्य कहलाता है।
क्या कहलाता है? द्रव्य कहलाता है। तो ये बातें जरूर समझ में आ गई होंगी कि वे वस्तुएं जिसमें द्रव्यमान और स्थान घेरने की कला होती है वो क्या कहलाते हैं भाई साहब, वो क्या कहलाता है? आपका द्रव्य कहलाता है। तो चलें आगे की चर्चा करते हैं। अगली चर्चा है ऊर्जा। अरे ऊर्जा तो सबके पास होती है, कहोगे हमारे, हमारे जैसा किसी के पास ऊर्जा ही नहीं है। आप लोगों के पास भी अपार ऊर्जाएं होंगी। तो ऊर्जा क्या होती है, एनर्जी क्या होती है? तो कार्य करने की क्षमता। जैसे हमने कहा भाई हम एक घंटे में इतना पढ़ा सकते तो वो हमारी ऊर्जा कहलाई। आप एक घंटे में इतना पढ़ सकते तो वो आपकी ऊर्जा कहलाई। तो भाई पढ़ने की ऊर्जा हुई। अब किसी वस्तु के द्वारा, क्या किसी वस्तु के द्वारा कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं? ऊर्जा कहते हैं। कोई वस्तु हुआ वो कितना कार्य कर ले रहा है, वो कार्य करने की कैपेसिटी, कार्य करने की क्षमता क्या कहलाती है? ऊर्जा कहलाती है। जैसे उष्मा, उष्मा के द्वारा कितना कार्य किया जाएगा, प्रकाश, प्रकाश के द्वारा कार्य किया जाता है, प्रकाश के द्वारा वस्तु को देखा जाता है, उष्मा के द्वारा भोजन को पकाया जाता है, और ध्वनि के द्वारा जो है कि ध्वनि क्या होता है? ध्वनि, ध्वनि, ध्वनि किसी पदार्थ से निकलने वाली जो जो या हम कह सकते हैं ध्वनि एक प्रकार की ऊर्जा होती है जिसको, जिसको हम लोग कानों के द्वारा सुन सकते हैं। तो भाई सुनने वाली ऊर्जा क्या कहलाती है? ध्वनि कहलाती है। तो ध्वनि के द्वारा हम लोग सुनते हैं, द्रव्य की गतिज ऊर्जा, ये सब क्या है? ये ऊर्जा है। तो भाई किसी वस्तु के द्वारा जो कार्य करने की कैपेसिटी होती है वो क्या कहलाती है? एनर्जी कहलाती है। तो ये दो चीजें क्लियर हो गई। अब हम लोग आगे आते हैं आइंस्टीन का प्रकाश वैद्युत समीकरण। इस द्रव्य और ऊर्जा के संबंध में आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ये द्रव्य और ऊर्जा के बारे में उन्होंने बताया था कि द्रव्य और ऊर्जा एक दूसरे के तुल्य होते हैं। गाइस जो बातें मैं बोल रहा हूं उसको गौर से कान खोल के सुनिएगा कि जब आइंस्टीन नहीं थे तब दुनिया मानती थी कि द्रव्यमान को ऊर्जा में बदल सकते हैं, यानी अगर इतना बड़ा पत्थर लाएं और उसको फोड़ दें वो ऊर्जा में बदल जाएगा। पर उस समय की दुनिया ये मानती थी कि ऊर्जा को फिर हम लोग द्रव्यमान में कन्वर्ट नहीं कर सकते। पर आइंस्टीन आपके भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में एक ऐसा महान वैज्ञानिक आया जिसने बताया, जिसने बताया क्या बताया गाइस, जिसने क्या बताया कि भाई द्रव्य को जैसे ऊर्जा में बदल देते हैं वैसे ऊर्जा को द्रव्यमान में भी बदल सकते हैं। इसीलिए इसको नोबेल पुरस्कार भी दिया गया। और वो चीज वो उस संबंध में वो एक समीकरण दिए जैसे हम लोग क्या कहते हैं, जिसे आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण कहते हैं। तो क्या आइंस्टीन ने अपना सिद्धांत क्या दिया कि द्रव्यमान को ऊर्जा में तथा ऊर्जा को द्रव्यमान में बदला जा सकता है। ये बातें फिर आगे कह रहा है, इस, इसके संबंध को निम्न समीकरण द्वारा दर्शाया जाता है। वो संबंध क्या दिए कि जो ऊर्जा होती है वो द्रव्यमान गुणे निर्वात में प्रकाश की चाल के होल स्क्वायर के बराबर होती है। ऊर्जा को ई से, द्रव्यमान को एम से, निर्वात में प्रकाश की चाल को सी से। तो भाई होल स्क्वायर था तो सी स्क्वायर हो गया। तो आइंस्टीन का प्रकाश वैद्युत समीकरण आया ई बराबर एम सी स्क्वायर, जहां एम क्या होता है, द्रव्यमान होता है, और सी क्या होती है, प्रकाश की चाल होती है। और इस सी की वैल्यू होती है तीन गुणे दस घाते आठ मीटर प्रति सेकंड।
तो गाइज इसी समीकरण के लिए उनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था। और हम लोग इस प्रकार से यहाँ अगली टॉपिक क्या है, भौतिक की नवीनतम परिभाषा, यानी हम लोग यहाँ से भौतिक को नवीनतम रूप से परिभाषित कर सकते हैं। वो नवीनतम परिभाषा क्या होने वाली है इसके आधार पे भौतिक विज्ञान की, भौतिक विज्ञान वह शाखा है या भौतिकी, यहाँ कामा देके ऐसे समझिएगा, ये जो भौतिकी है वो विज्ञान की वह शाखा है जिसमें ऊर्जा और द्रव्यमान, जिसमें ये ऊर्जा कहाँ गए, ऊर्जा और द्रव्यमान यानी मैटर, ऊर्जा और द्रव्यमान उसकी अन, उनकी अन्योन्य क्रियाएं, यानी द्रव्यमान और ऊर्जा के बीच कौन सी क्रियाएं हो रही हैं उनका अध्ययन करते हैं, और द्रव्यमान को ऊर्जा में और ऊर्जा को द्रव्यमान के द्रव्यमान में बदलने का अध्ययन किया जाता है। एक बार फिर से पढ़ देते हैं, भौतिक विज्ञान विज्ञान की वह शाखा है जिसमें ऊर्जा, द्रव्यमान और उसकी अन्योन्य क्रियाओं का तथा रूपांतरण का अध्ययन किया जाता है। तो गाइज इस प्रकार आज की जो लेक्चर है, आज के क्लास में जो है, आज के लेक्चर में जो भौतिकी के बारे में बताई गई, उम्मीद करते होंगे कि आपको जरूर भौतिकी समझ में आ गई होगी। आज के बाद कहीं अगर आपको भौतिकी पूछी गई तो आप भौतिकी के बारे में आसानी से बता सकते हो। और गाइज अगले लेक्चर में आपका जो ये पहला चैप्टर है वो कंप्लीटली समाप्त कर दिया जाएगा। और पहला चैप्टर आप उसको लाइटली मत लीजिएगा, क्योंकि इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आप नहीं जानते, उसको हम लोग उसे रूबरू कराएंगे। और अगर वीडियो आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को क्या करेंगे भाई, लाइक करके जाएंगे, क्योंकि आपको लोगों के लिए इतनी मेहनत किया जाता है, इतना पसीने बहाए जाते हैं, वो आप देख सकते हो, खुद दिखाई पड़ रहा होगा गाइज। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ इस क्लास के सेशन को ऐसा शेयर कीजिएगा, ऐसा शेयर कीजिएगा कि आप लोगों की जो मेहनत है वो रंग ला दे, हम लोगों को भी दिखना चाहिए। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और थैंक यू डियर स्टूडेंट।